नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। rahul kaswan ने आज बीजेपी को औपचारिक तौर पर बाय बाय बोल दिया है और औपचारिक तौर पर ही कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। अब सवाल कई उठ रहे हैं किसानों के मुद्दे पर, जाट वोट बैंक पर, प्रदेश में जाट वर्सेस राजपूत की जो राजनीति खड़ी हुई है उनको लेकर बीजेपी काफी ज्यादा असहज हो गई है। यह सवाल है। सवाल यह भी है कि क्या एक पुरानी अदावत के चलते बीजेपी के कद्दावर नेता को निपटा दिया गया और निपटाने वाली खुद बीजेपी की ही कद्दावर नेता हैं और चुप रहकर उन्होंने ऐसा खेल किया कि बीजेपी नेता न आगे देख पाए न पीछे, और बस अब उनकी लोकसभा दावेदारी पर प्रश्न चिन्ह लग गया। हम बात कर रहे हैं Vasundhara राजे सिंधिया की, हम बात कर रहे हैं rajendra rathore साहब की। क्योंकि कस्वां के साथ अदावत तो ठीक, rajendra rathore की सियासी अदावत Vasundhara राजे के साथ भी रही, क्योंकि जिस तरह से साल 2013 के आसपास पे जिस rajendra rathore को Vasundhara राजे के राइट हैंड के तौर पर माना जाता रहा था, 2023 का चुनाव आते आते वही rajendra rathore Vasundhara राजे को भी आंखें दिखाते नजर आए थे। आपको याद होगा जून के महीने में, पिछले साल जून के महीने में जब विधानसभा चुनावों से पहले उदयपुर में एक जनसभा अमित शाह की हुई थी, मंच पर Vasundhara राजे को स्किप करते हुए सीधे अमित शाह को संबोधन के लिए आमंत्रण या फिर माइक पर बुलाने का काम rajendra rathore ने कर दिया था। अब यह गलती से हुआ या कैसे हुआ यह तो rajendra rathore ही जाने, लेकिन Vasundhara राजे की अवहेलना वहां पर हुई थी, ये पूरे राजस्थान ने देखा, पूरे देश ने देखा। हालांकि स्थिति को अमित शाह ने उस वक्त संभाला था और वो अपनी कुर्सी से खड़े नहीं हुए थे और Vasundhara राजे को मौका दिया था बोलने के लिए। लेकिन अब ऐसे नेता क्या Vasundhara राजे की आंख में वहीं से rajendra rathore खटकने लगे थे और अब विधानसभा चुनावों के बाद साइलेंट ट्रैकर भी rahul kaswan की राजनीति के इर्द गिर्द एक ऐसा चक्रव्यूह रचा गया जिसमें rajendra rathore निपट गए। अब देखिए, सवाल यह है कि क्या जो ये जाट और राजपूत की एक सियासी लड़ाई rahul kaswan और rajendra rathore की सियासी अदावत में शुरू हो गई है, उसमें क्या राजपू-, राजपूत वोट बैंक के लिए बैकअप के तौर पर Vasundhara राजे का समर्थन rahul kaswan को मिल रहा है क्या? ये सवाल है, ये सवाल हम उठा रहे हैं। क्योंकि देखिए, खुले तौर पर आप देखिए, खुद बीजेपी की कद्दावर नेता और ऐसी नेता जिनको लेकर यह कहा जाता है कि वसुंधरा हैं राजस्थान में और वो किसी की सुनती नहीं है, ऐसी नेता भी बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व को टक्कर नहीं दे पाई। सीधे तौर पर उन्हें भी शीर्ष नेतृत्व का कहा मानना पड़ा, सीएम दावेदारी से अपने पैर खींचने पड़े, खुलकर नहीं बोल पाई। लेकिन rahul kaswan खुलकर किस तरीके से पार्टी से अलग हुए और कांग्रेस में जाकर शामिल हो गए। आखिर rahul kaswan के पीछे की ताकत कौन है? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, जिनको उपराष्ट्रपति बनाकर यह कहा जा रहा था कि बीजेपी ने किसान वोट बैंक और जाट वोट बैंक पर अपनी पकड़ मजबूत कर ली है, उन्हीं जगदीप धनखड़ के दामाद rahul kaswan को अब कांग्रेस ने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया। तो जाहिर है, एक तरफ तो किसान वोट बैंक और जाट वोट बैंक को साधने की एक मजबूत रणनीति और दूसरा राजस्थान में जाट बनाम राजपूत की राजनीति। क्या इतनी बड़ी सियासी, इतने बड़े सियासी विद्रोह और इतने बड़े सियासी समीकरण और साथ ही इतनी बड़ी सियासी चुनौती जब कस्वां बीजेपी को अब देते नजर आ रहे हैं, तो सवाल तो उठना लाजमी है कि आखिर उनके पीछे ये जो एक अदृश्य ताकत है वो किसकी है? क्या यहां पर Vasundhara राजे ने शांत रहकर एक ऐसा चक्रव्यूह रच दिया है जिस चक्रव्यूह में फंस गए हैं राजेंद्र राठौर? और अब बीजेपी के सामने चुनौती ये कि राजेंद्र राठौर को आगामी लोकसभा चुनाव में सेट किया जाए तो किस तरीके से किया जाए। अब चुरू पर तो सीधी टक्कर चुकी जाट बनाम राजपूत की सीधी लड़ाई है और चुरू सीट जहां पर जाट वर्ग के मतदाता काफी ज्यादा हैं, इस सीट पर जाहिर तौर पर खुले तौर पर तो राजेंद्र राठौर को टिकट शायद बीजेपी ना दे, लेकिन बाकी सीटों पर बाकी कौन सी ऐसी सीट कंफर्टेबल राजेंद्र राठौर के लिए हो सकती है जहां पर उनको उतारा जाए? अजमेर सीट है, अजमेर मुस्लिम बाहुल्य, वहां पर राजेंद्र राठौर फिट नहीं बैठ पाएंगे। जयपुर ग्रामीण की अगर बात की जाए तो वहां पर बड़े जो नेता हैं, चूंकि, अ, बाकी जो बड़े नेता हैं वहां पर उनका दबदबा ज्यादा है। इसके अलावा राजसमंद की सीट है, वहां पर कांग्रेस के सीपी जोशी एक कद्दावर नेता हैं जिनके सामने एक तरीके से कहें तो सेफ सीट मानी नहीं जाएगी राजेंद्र राठौर के लिए। तो क्या यहां पर राजेंद्र राठौर उस सियासी चक्रव्यूह में फंस गए हैं जहां पर उनकी टिकट, लोकसभा टिकट की दावेदारी पर भी अब सवाल उठने लगे हैं कि क्या अब वो, अब पार्टी उनको लोकसभा 25 की 25 सीटों में से क्या किसी एक सीट पर भी चुनाव लड़वा पाएगी या नहीं? सवाल यह है। और सवाल यह कि इतनी बड़ी बीजेपी के इस कद्दावर नेता को इतनी बड़ी चुनावी या सियासी टक्कर देने में जो ताकत लगी है, उस ताकत का बैकअप क्या है? क्या वाकई एक तरीके से देखा जाए तो Vasundhara राजे ने अपनी पुरानी अदावत का बदला लिया और जिन नेताओं ने Vasundhara से मुंह मोड़ा था उसकी फहरिस्त में राजेंद्र राठौर का नाम भी था, तो क्या शांत रहकर Vasundhara राजे ने राजेंद्र राठौर को निपटा दिया है क्या? यह एक महत्वपूर्ण सवाल है। बात कांग्रेस की भी है। कांग्रेस लगातार, अब देखिए rahul kaswan को पार्टी में शामिल करके जाट और किसान वोट बैंक पर तो एक मजबूत पकड़ बनाने की, एक सियासी नैरेटिव बनाने की मजबूत कोशिश कांग्रेस की तरफ से हुई है। वही कांग्रेस जो पिछले दो लोकसभा चुनाव में 25 की 25 सीटों में से एक भी सीट नहीं निकाल पाई, वो किस तरीके से रणनीतिक तौर पर फूंक फूंक कर कदम रख रही है और एक स्ट्रेटेजिक मूव इस बार लोकसभा के चुनावों में राजस्थान में दिखाती नजर आ रही है। हालांकि स्ट्रेटेजी कांग्रेस की कितनी कामयाब हो पाएगी एक अलग सवाल है, लेकिन आप देखिए बाड़मेर जैसलमेर जहां से कैलाश चौधरी साहब को उम्मीदवार घोषित कर दिया है बीजेपी ने, कांग्रेस ने भी किसी सीट पर राजस्थान में उम्मीदवार नहीं उतारा। वहां पर रविंद्र सिंह भाटी, शिव विधानसभा से निर्दलीय चुनकर आने वाले युवा नेता, उन्होंने पायलट के करीबी नेता माने जाने वाले हेमाराम चौधरी साहब से मुलाकात की। अब उनसे मुलाकात की है तो सवाल ये उठने लगे हैं कि क्या बाड़मेर और जैसलमेर लोकसभा सीट की सियासी समीकरण, वहां की सियासी स्थिति भी बदलती दिख रही है क्या? रविंद्र सिंह भाटी और हेमाराम चौधरी की मुलाकात के पीछे के सियासी मायने क्या हैं? हालांकि मुलाकात इससे पहले देखिए निर्दलीय चुनाव लड़ा था रविंद्र सिंह भाटी, बीजेपी ज्वाइन की थी 9 दिन पहले, टिकट मांगा, टिकट नहीं मिला बीजेपी से शिव विधानसभा से, तो बीजेपी छोड़ दी 9 दिनों में, बगावत कर दी और निर्दलीय चुनाव जीत लिया। इसके बाद जब जीत हुई तो बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से मिलने पहुंचे, एक औपचारिक शिष्टाचार मुलाकात कह सकते हैं, लेकिन जब इस तरह की मुलाकात होती है तो जाहिर तौर पर राजनीतिक बातें भी की जाती हैं। उन राजनीतिक बातों में शायद शिव विधायक को किसी तरह का कोई आगामी ऐसा प्रस्ताव बीजेपी की तरफ से नहीं दिया गया कि वो पार्टी में निष्ठा रख पाएं। और अब कांग्रेस पार्टी उसी वैक्यूम को भरने की कोशिश कर रहे हैं कि युवा नेता को एक बार फिर से अपने पाले में किया जाए ताकि वहां पर स्थिति को मजबूत किया जाए। हालांकि चर्चाएं तो ये हैं कि रविंद्र सिंह भाटी भी लोकसभा का चुनाव जैसलमेर बाड़मेर लोकसभा सीट से लड़ सकते हैं, लेकिन क्या वाकई वो इसी रणनीति पर काम कर रहे हैं? हालांकि देवदर्शन की शुरुआत उन्होंने अपनी लोकसभा सीट में कर दी है, लेकिन फिर से वही सवाल कि हेमाराम चौधरी और रविंद्र सिंह भाटी की इस मुलाकात के मायने क्या हैं? क्या वाकई लोकसभा का चुनाव लड़ने जाएंगे या फिर बाहरी तौर पर कांग्रेस पार्टी को इस लोकसभा क्षेत्र में समर्थन देने जा रहे हैं? तो एक तरीके से यह कहा जाए कि बाड़मेर जैसलमेर में भी बीजेपी के लिए थोड़ी टफ फाइट बनती नजर आ रही है। अब देखिए, कई ऐसे मसले हो चुके हैं जो बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ा करेंगे। मुश्किल सबसे बड़ी राजेंद्र राठौर के पास है कि अब बीजेपी जाट बनाम राजपूत की इस लड़ाई में राजेंद्र राठौर को कहां से कहां पर एडजस्ट करेंगी या फिर Vasundhara वाकई राजनीतिक तौर पर निपटा चुकी हैं राजेंद्र राठौर को। इन्हीं सवालों के साथ INSIDE STORY में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। अपनी बात, अपना सवाल, अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए हम तक पहुंचा सकते हैं। और राजस्थान से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें TV9 Rajasthan.